MetabolismoTV में आपका स्वागत है। आपका सही जानकारी का स्रोत मेटाबॉलिज्म और स्वास्थ्य के बारे में, urine के द्वारा प्रोटीन की हानि। मैं Frank Suárez हूं, मोटापा और चयापचय में एक अनुभवी विशेषज्ञ। अच्छा दोस्तों, diabetes सिन प्रॉब्लम्स पुस्तक लिखने के बाद मैं इसे लिखने से पहले काम कर रहा था, सभी विषयों का गहन अध्ययन करने के साथ जिन्हें मैं लिखने वाला था। यह कुछ दिलचस्प था क्योंकि मैंने पहले नहीं जाने हुए चीज़ें सीखी। उनमें से एक क्या था जो मूत्र के माध्यम से प्रोटीन के नुकसान का कारण बना। यदि आप डॉक्टर के पास जाते हैं या आपके किसी प्रियजन को बताया गया है कि वे अपने मूत्र के माध्यम से प्रोटीन खो रहे हैं, तो यह खतरे का संकेत है। लेकिन मैं आपको समझाना चाहता हूं कि यह क्या है और इस अत्यंत खतरनाक स्थिति का मुकाबला करने के लिए क्या किया जा सकता है। मैं एक पल के लिए ब्लैक बोर्ड की ओर जा रहा हूं, कृपया ध्यान दें। मानव शरीर इसलिए पूरी तरह से काम करता है। मैं हमेशा कहता हूं कि कोई भी न तो बीमार पैदा हुआ था, न ही मोटा, न ही मधुमेह से ग्रस्त। लगभग सभी लोग पूर्ण शरीर, पूर्ण स्थिति के साथ पैदा हुए थे। इसलिए व्यक्ति को हमेशा कुछ किया होगा या कुछ नहीं किया होगा जिसने किसी न किसी तरह से योगदान दिया होगा या आज उसे प्रभावित करने वाली स्वास्थ्य स्थिति को ट्रिगर किया होगा। मैं हमेशा इस बात में विश्वास करता हूं कि किसी के पास अधिक सीखने, अधिक समझने और फिर अपने स्वास्थ्य को बेहतर ढंग से नियंत्रित करने की क्षमता होती है। क्या शरीर इस तरह से बना है? और यहाँ पीछे हम में से प्रत्येक के पास दो गुर्दे होते हैं और ये गुर्दे बहुत ही महत्वपूर्ण इकाइयाँ होती हैं। जो मूल रूप से गुर्दे का काम होता है वह है फिल्टर करना। वे शरीर के तरल पदार्थों को फिल्टर करते हैं। गुर्दे तो सच में जुड़ जाते हैं ना? इस प्रक्रिया में वे अवांछित पदार्थों को बाहर निकालते हैं और शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। वे यूरेथ्रा में जाते हैं और वहां से मूत्र आता है, लेकिन गुर्दे जो काम करते हैं वह जीवन रक्षक है। जब किसी व्यक्ति को उदाहरण के लिए बताया जाता है कि उसे urine के माध्यम से प्रोटीन की हानि हो रही है, तो उनका मतलब है कि फिल्ट्रेशन यूनिट की विफलता के परिणाम स्वरूप, जो अब कुछ ऐसे कणों को फिल्टर कर रहा है जो बहुत बड़े हैं और जिन्हें वहां से निकलना नहीं चाहिए, यह दर्शाता है कि शरीर की सफाई प्रणाली में असामान्यताएं हैं। इस प्रक्रिया की गंभीरता और इसके संभावित प्रभावों को समझना जरूरी है, जिसके लिए तत्काल ध्यान और संभवतः उपचार की आवश्यकता है। अब ये किडनी जैसे हैं, अगर आप इसे करीब से देखें, है ना, तो अंदर उनके पास कुछ छोटी कैपिलरीज होती हैं, बहुत छोटी, जो कि लगभग वैसी ही होती हैं जैसे एक बाल होता है, है ना।
वे बहुत छोटे होते हैं और वे कैपिलरीज छोटे गुब्बारों में समाप्त होते हैं, जिन्हें विशेष रूप से ग्लोमेरुलस कहा जाता है। यह शब्द ग्लोमेरुलो लैटिन शब्द ग्लोबो से आया है, जिसका लैटिन में अर्थ होता है बॉल का गोला। इसका कारण यह है कि वास्तव में वे एक छोटी गेंद की तरह समाप्त होते हैं, जैसे कि एक गुब्बारा हो। खून वहाँ से गुजरता है और वह ग्लोमेरुलो या वे ग्लोमेरुलस फ़िल्टर करना शुरू करते हैं। वे खनिजों को फ़िल्टर करते हैं और वहीं पर कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, सोडियम का संतुलन नियंत्रित होता है। इस प्रक्रिया के माध्यम से किडनी शरीर के इलेक्ट्रोलाइट संतुलन को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, जो कि शरीर के समुचित कार्यान्वयन के लिए अत्यंत आवश्यक है। इसलिए यह एक महत्वपूर्ण कार्य है जो किडनी द्वारा किया जाता है। गुर्दे मूल रूप से शरीर के तरल पदार्थ को फ़िल्टर करते हैं और वहाँ मिनरल्स को भी संभालते हैं, यानी सभी विभिन्न मिनरल्स को वहाँ संभाला जाता है। जब कोई व्यक्ति उसके मूत्र में प्रोटीन की हानि शुरू करता है तो मूल रूप से जो हो रहा है वह यह है कि उसकी किडनियाँ टूटना शुरू हो गई हैं। जब वे टूटना शुरू होती हैं तो वे अच्छी तरह से फ़िल्टर नहीं कर पाती हैं। और मान लीजिए कि अगर यहाँ से केवल छोटे कण ही गुजर सकते हैं तो मान लीजिए कि यह कुछ ऐसा है जो छानता है है ना? इस बात को समझना ज़रूरी है। जो छोटे कणों को फ़िल्टर करने में सक्षम हो रहा है, लेकिन अभी से यह बहुत बड़े कणों को पास करने में भी सक्षम होने लगा है, क्योंकि अब वहाँ से प्राकृतिक न होने वाले कण भी पास हो सकेंगे, जो कि एक विशेष ध्यान देने योग्य बात है। प्रोटीन, जैसे कि मांस, पनीर, अंडा, आपके द्वारा खाए जाने वाले प्रोटीन को गुर्दों से गुजरना नहीं चाहिए। ये माना जाता है कि शरीर को ये सब फ़िल्टर करना चाहिए, अमीनो एसिड जो कि प्रोटीन के यौगिक होते हैं और उन्हें पास नहीं होने देना चाहिए। जब डॉक्टर आपसे कहते हैं कि आप मूत्र के माध्यम से प्रोटीन खो रहे हैं, वास्तव में वे कह रहे हैं कि आपकी किडनियों में पहले से ही कुछ विनाश हो चुका है। एक निश्चित विनाश की डिग्री है जिसका माप होता है और प्रोटीन की इकाइयाँ जो बाहर निकल रही हैं मापी जाती हैं। जब ये बहुत बढ़ जाता है तो ये झात हो जाता है कि किडनियों की क्षमता, क्योंकि दो होती हैं, समझौता हुई है और व्यक्ति को डायलिसिस की प्रक्रिया करनी होती है। यह एक प्रक्रिया है जहाँ उन्हें एक मशीन से जोड़ा जाता है ताकि वे मशीन के साथ मैकेनिकल रूप से खून को साफ करने, अतिरिक्त तरल को निकालने, खनिजों के स्तर को नियंत्रित करने आदि का प्रयास कर सकें। और फिर व्यक्ति अब जैसे कहा जाता है सप्ताह में तीन, चार या पाँच बार डायलिसिस केंद्र जाने के लिए बाध्य होता है। और यह बहुत ही दुखद बात है कि किसी व्यक्ति के साथ ऐसा होता है।
कुछ मामले होते हैं जहां एक व्यक्ति डायलिसिस पर समाप्त होता है और गंभीर प्रोटीन की हानि होती है जो अजीब चीज़ों से आती है। जैसे कहना, उदाहरण के लिए एक व्यक्ति, अभी मैं एक युवा आदमी को जानता हूँ, 28 वर्ष की आयु, जो डायलिसिस पर है। जब मैं जांच करने लगा तो पता चला कि उस आदमी की एक ऑटो पेंटिंग की दुकान है। मैंने इस विषय पर जांच करने का निर्णय लिया और मुझे पता चला कि बीमा उद्योग में लोगों को पता चलता है कि जिनके पास ऑटो पेंटिंग की दुकानें हैं उन्हें गुर्दे की बहुत समस्याएं होती हैं। और यह इसलिए है क्योंकि जब वे काम कर रहे होते हैं और पेंट को सांस लेते हैं, अगर वे सावधान नहीं होते हैं तो पेंट में कुछ विषाक्त पदार्थ होते हैं जैसे कैडमियम, कैडमियम जो गुर्दे को नुकसान पहुंचाता है। तो यह पेशे पर निर्भर करता है और अक्सर उन लोगों के साथ भी होता है जो कीटनाशकों के छिड़काव, कीटनाशकों के छिड़काव और उस तरह के व्यवसायों में काम करते हैं। लेकिन ये देखा गया है कि जिन लोगों को किडनी की समस्या होती है उनमें से एक बहुत बड़ा हिस्सा वास्तव में diabetes से पीड़ित लोगों का होता है। मधुमेह रोगियों को गुर्दे की गंभीर समस्याएं होती हैं। क्यों? क्योंकि जो चीज़ें होती हैं उनमें से एक यह है कि जो चीज़ मुख्य रूप से किडनी को नुकसान पहुंचाती है वह ग्लूकोज की अधिकता है। जब रक्त में शर्करा के रूप में ग्लूकोज की अधिकता होती है, हम कहेंगे कि व्यक्ति बहुत अधिक कार्बोहाइड्रेट, ब्रेड, आटा, चावल, आलू, मिठाई खा रहा है। वह तीन के लिए एक आहार नहीं कर रहा है। उदाहरण के लिए वह नहीं कर रहा है जो इस पुस्तक में सुझाया गया है, diabetes बिना समस्याओं के। तो वे ग्लूकोज के स्तर, जब शरीर के ग्लूकोज के स्तर 130 मिलीग्राम से ऊपर हो जाते हैं, स्वतः ही जो कहलाता है ग्लाइकेशन होने लगता है। और ग्लाइकेशन का मतलब है कि ग्लूकोज थोड़ा चिपचिपा हो जाता है और कोशिकाओं को नष्ट करना शुरू कर देता है। जब वह उन्हें नष्ट करना शुरू करता है तो ग्लोमेरुली को नष्ट करना शुरू कर देता है और फिर फिल्टर नहीं किया जा सकता। और जब फिल्टर नहीं होता तो वे छेद दिखाई देने लगते हैं जो बड़े कणों जैसे कि प्रोटीन को आर पार जाने देते हैं। डॉक्टर urine में प्रोटीन पाएगा, यानी जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, वे पेशाब करने को कहते हैं, इसे लैब में भेजा जाता है और वहाँ मापा जाता है कि कितना प्रोटीन है। अधिक प्रोटीन का मतलब अधिक किडनी नुकसान। अब इस पूरे विषय को किडनी द्वारा प्रोटीन के नुकसान के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरा अनुभव रहा है और यह सामान्य नहीं है, मुझे इसे कुछ मेडिकल दोस्तों के साथ चर्चा करनी पड़ी है। जब हमें कोई व्यक्ति मिलता है, उदाहरण के लिए एक नेचुरल स्लिम में जो अच्छा खासा मोटा होता है और हमारे साथ वजन कम कर रहा होता है, कुछ मुझसे कहते हैं, देखिए मैं किडनी से प्रोटीन का नुकसान कर रहा हूँ, मेरे किडनी से प्रोटीन का नुकसान हो रहा है। नहीं, लेकिन आपके पास अपने डॉक्टर से वजन कम करने की अनुमति है ना? वह मुझसे कहता है हाँ, अगर नहीं तो मुझे यहाँ अंदर नहीं आने दिया जाता, क्योंकि जब हम किसी की मदद करते हैं, अगर उसके पास मेडिकल परमिशन नहीं है और किडनी जैसी स्थिति है तो हम उसे स्वीकार नहीं करते।
लेकिन हमने देखा है कि यहाँ तक कि वे लोग भी जो हमारे पास 400 इकाइयों का प्रोटीन खोकर आए थे, जो कि बहुत ज़्यादा है, जैसे ही वे 600 या 700 पर पहुँचते, उन्हें डायलिसिस के लिए भेजा जाता। हमने देखा कि जैसे ही उन्होंने अपने आहार पर नियंत्रण शुरू किया, यह स्वतः ही कम होने लगा और फिर वे 300 खोते, उसके बाद 200। और हमारे पास ऐसे लोग भी हैं जिन्हें हम लगभग सामान्य स्थिति में ले आए, यानी कि हानि रुक जाती है। दूसरे शब्दों में, यदि आप गुर्दों के कारण प्रोटीन की हानि का सामना कर रहे हैं तो अच्छे hydration, कार्बोहाइड्रेट को कम करने, तीन में से एक विशेष आहार जैसे आहार का उपयोग करके, और आप गुर्दों द्वारा प्रोटीन की हानि को रोक सकते हैं। दूसरे शब्दों में, हमेशा एक समाधान होता है और वह उपाय है शिक्षित होना। और यह मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि वास्तव में सच्चाई हमेशा जीतती है।